नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सचिवालय घेरने निकले भाजपाइयों पर धुरवा में लाठी चार्ज। Jharkhand में Hemant सोरेन सरकार की नीतियों के विरोध में भाजपाइयों के हल्ला बोल और सचिवालय घेराव कार्यक्रम के दौरान मंगलवार को धुरवा में जमकर बवाल हुआ। Hemant हटाओ, Jharkhand बचाओ के नारे के साथ हजारों की संख्या में धुरवा गोल चक्कर के पास लगी पुलिस की बैरिकेडिंग की तोड़ने की कोशिश कर रहे भाजपाइयों को पुलिस ने लाउडस्पीकर से चेतावनी दी। पुलिस की चेतावनी के बाद भी भाजपा कार्यकर्ता नहीं माने और पुलिस बैरिकेडिंग को तोड़ने की कोशिश करते रहे। इसके बाद पुलिस ने भाजपा कार्यकर्ताओं को तितर बितर करने के लिए वाटर कैनन का इस्तेमाल किया। वाटर कैनन की बौछार के सामने भी भाजपा कार्यकर्ता डटे रहे और लगातार Hemant हटाओ, Jharkhand बचाओ का नारा लगाते हुए बैरिकेडिंग तोड़ने का प्रयास करते रहे। बता दें, वाटर कैनन के इस्तेमाल से भी भाजपा कार्यकर्ताओं पर जब कोई प्रभाव नहीं पड़ा तो पुलिस ने भीड़ को नियंत्रित करने के लिए आँसू गैस के गोले दागे। इसके बाद भाजपा कार्यकर्ता उग्र हो गए और पुलिस पर पत्थर और पानी की बोतल फेंकने लगे। इस हरकत के बाद पुलिस ने भाजपा कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज कर दिया। Jharkhand मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand में इस बार दक्षिणी पश्चिमी मानसून सामान्य रहने का पूर्वानुमान व्यक्त किया गया है। मानसून सीजन के दौरान राज्य में छियानवे फीसदी बारिश होने की संभावना जताई गई है। पूर्वानुमान में सामान्य बारिश चार फीसदी से कम या अधिक हो सकती है। हालांकि राज्य में पिछले साल मानसून कमजोर रहा था। यहाँ पूरे मानसून सीजन के दौरान 817 मिलीमीटर बारिश हुई थी, जो कि सामान्य से 20 फीसदी कम रही। इसकी जानकारी देते हुए मौसम केंद्र Ranchi के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि देश में पहले चरण में मानसून के दीर्घकालीन पूर्वानुमान में अच्छी बारिश होने की संभावना जताई गई। Jharkhand में भी इस बार सामान्य मानसून रहने की संभावना है। मानसून अपने निर्धारित समय पर ही Jharkhand में प्रवेश करेगा। मानसून सीजन के दौरान राज्य में 1022 मिलीमीटर बारिश होती है। Jharkhand के सात लाख किसानों को बीमा कंपनी देगी 810 करोड़ रुपए। बीमा कंपनियां राज्य के किसानों को 2018-19 की फसल बीमा राशि का भुगतान करेगी। बुधवार को इसकी राशि किसानों के बैंक खाते में आएगी। बीमा कंपनियां राज्य के करीब छः लाख अस्सी हजार से अधिक किसानों को फसल बीमा राशि का भुगतान करेगी। यह कृषि मंत्री बादल की वजह से संभव हो पाया है। कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल ने बताया है कि किसानों को विभिन्न कारणों से क्लेम सेटलमेंट एवं भुगतान नहीं हो रहा था। इसे देखते हुए हमने अपने राज्य अंश की राशि नहीं देने का निर्णय लिया। मंत्री ने कहा है कि हमने बीमा कंपनियां सहित केंद्र सरकार के साथ शर्त रखी थी कि जब तक बीमा कंपनियां शपथ पत्र नहीं देगी कि हम किसानों का कितना भुगतान करने वाले हैं, तब तक हम राज्य अंश की राशि नहीं देंगे। इस निर्णय के बाद केंद्र सरकार की ओर से संयुक्त सचिव रितेश चौहान एवं बीमा कंपनियां के साथ विभागीय सचिव अबू बकर सिद्दीकी और उनकी अध्यक्षता में उच्च स्तरीय बैठक हुई। बता दें, कंपनियां तैयार हुई कि हम शपथ पत्र देंगे। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार अपने हिस्से का तीन सौ बासठ पॉइंट पचास करोड़ का बकाया भुगतान करे तो केंद्र सरकार भी अपने हिस्से राशि देगी।
Jharkhand समेत पूरे देश में नहीं बन रहा जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र। Jharkhand के 48 नगर निकायों समेत पूरे देश में 1 अप्रैल से जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं बन रहा है। प्रमाण पत्र नहीं बन पाने की वजह से लोगों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। अकेले धनबाद नगर निगम की बात करें तो हर दिन 25 से 30 जन्म प्रमाण पत्र ऑनलाइन जारी किया जाता था। इस आधार पर पिछले 10 से 200 अधिक जन्म प्रमाण पत्र जारी नहीं हो सका। एक अप्रैल से पहले के आवेदनों की संख्या जोड़ ली जाए तो 300 से अधिक आवेदन पेंडिंग है। Jharkhand के सभी निकायों में यह संख्या 8000 से अधिक है। कई मामलों में जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र बनाना जरूरी है। जिन्होंने शैक्षणिक कार्य और वीजा के लिए आवेदन कर रखा है उनके पास समय कम है। बता दें धनबाद नगर निगम में जन्म प्रमाण पत्र नहीं मिलने की वजह से पाँच लोगों की वीजा नहीं मिल सका है। सचिवालय घेरने में भाजपा रही विफल। Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ के स्लोगन के साथ सचिवालय घेरने की भाजपा की कोशिश पूरी नहीं हो सकी। युवा कार्यकर्ताओं ने बैरिकेडिंग तोड़ने की हिम्मत जरूर दिखाई। Ranchi के सांसद संजय सेठ, राज्यसभा सांसद समीर उरांव और बोकारो के विधायक बिरंची नारायण समेत कुछ युवा बैरिकेडिंग को लांघने में सफल रहे, लेकिन पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया। बारह बजे तक प्रभात तारा मैदान खाली नजर आ रहा था। अचानक एक बजते बजते कई बसों से भाजपा कार्यकर्ता मैदान में आ पहुंचे। उनका आरोप था कि जगह जगह पुलिस रोक रही थी। भीड़ को मोबिलाइज होते होते करीब दो बज गए। घोषणा हुई कि बैरिकेडिंग तोड़ते हुए सचिवालय तक पहुंचना है। नेतागण मंच से उतरे, हाथों में कमल छाप वाला झंडा पकड़े कार्यकर्ता पीछे पीछे चलने लगे। बता दें प्रभात तारा मैदान से करीब एक किलोमीटर की दूरी पर सचिवालय गोलंबर से करीब 500 मीटर पहले एक बैरिकेडिंग की गई थी। सातवीं से दसवीं जेपीएससी में आरक्षण पर सुनवाई आज। Jharkhand हाईकोर्ट में मंगलवार को सातवीं से दसवीं जेपीएससी में आरक्षण का लाभ नहीं दिए जाने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद जस्टिस आर मुखोपाध्याय की अदालत ने इससे संबंधित सभी याचिकाओं को एक साथ सूचीबद्ध करने का निर्देश दिया। मामले में अब 12 अप्रैल को सुनवाई होगी। इस संबंध में प्रार्थी सूरज कुमार राजा की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। सुनवाई के दौरान प्रार्थी के अधिवक्ता सुभाषिस रसिक सोरेन की ओर से कहा गया है कि जेपीएससी ने सातवीं से दसवीं जेपीएससी की परीक्षा ली है। परिणाम जारी होने के बाद उत्तर पुस्तिका सार्वजनिक किए जाने पर प्रार्थी को पता चला कि उसने अपनी श्रेणी में निर्धारित कट ऑफ मार्क से अधिक अंक प्राप्त किए हैं, लेकिन उसका चयन नहीं किया गया। गर्मी छुट्टी के बाद 12 जून से सरकारी स्कूलों में शुरू होगा नया शैक्षणिक सत्र। Jharkhand के देवघर जिले के सरकारी स्कूलों में नया शैक्षणिक सत्र 12 जून से प्रारंभ होगा। जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय से प्राप्त जानकारी के अनुसार स्कूलों में गर्मी की छुट्टी 21 मई से 10 जून तक होगी। इस वजह से नया शैक्षणिक सत्र सोमवार 12 जून से प्रारंभ होगा। बता दें नए शैक्षणिक सत्र के लिए नामांकन की प्रक्रिया गर्मी की छुट्टी के पहले पूरी कर ली जाएगी। पाठ्यक्रम के अनुसार नए शैक्षणिक सत्र में नामांकन लेने वाले छात्र छात्राओं के बीच पुस्तकों का वितरण भी कर दिया जाएगा। वर्तमान में चालू शैक्षणिक सत्र की कक्षा नवम की परीक्षा शुरू हो गई है। आठवीं की परीक्षा तेरह अप्रैल से होगी। इसके बाद सातवीं कक्षा तक की परीक्षा होगी।
केंद्रीय सरना समिति ने की बैठक, आदिवासी नेताओं पर साधा निशाना। सरना झंडा हटाने जलाने का मामला शांत होने का नाम नहीं ले रहा। गत दिवस कुछ आदिवासी संगठनों ने इस विवाद को पूरी तरह से आपसी और जमीन विवाद से जोड़ा था। वहीं मंगलवार को केंद्रीय सरना समिति ने एक बैठक करके मामले को डाइवर्ट करने वाले आदिवासी सामाजिक नेताओं को आड़े हाथे लिया। समिति के अध्यक्ष फूलचंद तिर्की ने कहा है कि जो लोग इस मामले को डाइवर्ट करने का प्रयास कर रहे हैं, उन लोगों ने Ranchi बंद का समर्थन नहीं किया था। यहाँ तक कि इस बंद का झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने भी समर्थन दिया था। आदिवासी हितैषी का ढोंग करने वाले पूर्व मंत्री गीता श्री उरांव, लक्ष्मी नारायण मुंडा, कुंदरसी मुंडा आदि लोग समाज को दिग्भ्रमित करने का प्रयास कर रहे हैं। ऐसे लोग आदिवासी समाज से माफ़ी मांगे, नहीं तो आदिवासी समाज इनका विरोध करेगा। पलामू में कोरोना को लेकर सतर्कता। कोरोना के संभावित खतरे को देखते हुए मॉक ड्रिल किया गया। मंगलवार को जिला के लेस्लीगंज, पाटन, चैनपुर, सदर, मनातू और हरिहरगंज के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया। लेस्लीगंज के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में आयोजित मॉक ड्रिल का जायजा लेने उपायुक्त भी पहुंचे। यहां उन्होंने मॉक ड्रिल के दौरान बेड पर ऑक्सीजन की सप्लाई, ऑक्सीजन कंसंट्रेटर की उपलब्धता व अन्य आवश्यक व्यवस्था आदि का अवलोकन किया। वहीं रिहर्सल के बाद उपायुक्त ने कहा है कि कोरोना से निपटने को लेकर पलामू पूरी तरह से तैयार है। Jharkhand कैबिनेट की बैठक 17 अप्रैल को। कैबिनेट की बैठक 17 अप्रैल को होगी। यह जानकारी मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग की ओर से दी गई। सूत्रों के अनुसार केंद्र सरकार के निर्णय के आधार पर राज्य कर्मियों का महंगाई भत्ता बढ़ाने से संबंधित वित्त विभाग के प्रस्ताव पर मुहर लगाने की संभावना है। इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर, स्वास्थ्य संबंधी प्रस्तावों को कैबिनेट की बैठक में हरी झंडी मिलेगी। बीजेपी के प्रदर्शन पर पुलिस का लाठीचार्ज, दर्जनों कार्यकर्ता और पुलिसकर्मी घायल। भाजपा के सचिवालय घेराव कार्यक्रम के दौरान पुलिस ने भाजपा कार्यकर्ताओं के द्वारा बैरिकेडिंग तोड़ने के बाद जमकर लाठीचार्ज किया। इस दौरान कई भाजपा नेता और कार्यकर्ता घायल हो गए। वहीं पुलिस की तरफ से एक प्रशिक्षु आईपीएस सहित कई महिला और पुलिसकर्मी भी घायल हुए। उग्र प्रदर्शन कर रहे कई भाजपा कार्यकर्ताओं और नेताओं को पुलिस ने हिरासत में भी ले लिया है। सचिवालय के घेराव करने के लिए जाने के दौरान सैकड़ों भाजपा के कार्यकर्ता जबरदस्ती पुलिस का सुरक्षा घेरा तोड़ सचिवालय की तरफ जाने का प्रयास करने लगे। इस दौरान जब पुलिस में भाजपा कार्यकर्ताओं को रोका तो उन्होंने पुलिस पर पानी के बोतल और पत्थर फेंकने लगे। पुलिस ने पहले भीड़ को रोकने के लिए जमकर वाटर कैनन का प्रयोग किया, लेकिन इसके बावजूद जब भाजपा कार्यकर्ता नहीं माने तब उस पर आंसू गैस के गोले दागे गए। इतने पर भी जब भाजपा कार्यकर्ता सुरक्षा घेरा तोड़कर बाहर निकलने लगे तब उन पर जमकर लाठीचार्ज की गई। बीजेपी का सचिवालय घेराव खत्म, शांत हुआ प्रदर्शन। Jharkhand की Hemant सरकार के खिलाफ मंगलवार को बीजेपी का सचिवालय घेराव के दौरान जमकर बवाल काटा गया। बीजेपी के कार्यकर्ताओं द्वारा बैरिकेडिंग तोड़ आगे बढ़ने की कोशिश की गई। इस दौरान पानी के फुहारे छोड़े गए। वहीं पथराव होते ही पुलिस को भी लाठीचार्ज करनी पड़ी। इस लाठीचार्ज में कई कार्यकर्ता घायल हुए हैं। वहीं पुलिस और पत्रकारों को भी चोट लगी है। आखिरकार घंटों रण क्षेत्र में बना इलाका अब शांत हो गया है। पार्टी कार्यकर्ता वापस लौटने लगे हैं। वहीं सिटी एसपी शुभांशु जैन ने कार्रवाई की बात कही है। बता दें, मंगलवार की सुबह धुरवा के प्रभात तारा मैदान में बीजेपी कार्यकर्ताओं का जुटान होना शुरू हुआ। धीरे धीरे कार्यकर्ताओं की भीड़ बढ़ने लगी। इसके बाद नेता और कार्यकर्ता सचिवालय की ओर कूच करने लगे। धनबाद उपायुक्त संदीप की तबीयत अचानक बिगड़ी। धनबाद के उपायुक्त संदीप सिंह की तबीयत मंगलवार की शाम उनके कार्यालय में अचानक बिगड़ गई। उनके सीने में दर्द था और सांस लेने में तकलीफ हो रही थी। उन्हें चक्कर भी आ रहा था। इसके बाद वह जांच करने के लिए Shaheed Nirmal Mahato medical college and hospital पहुंचे। यहां उनकी जांच की गई। उनके फेफड़े से संबंधित कुछ शिकायत डॉक्टरों को मिली है। इन जांचों के बाद उपायुक्त डॉक्टर की सलाह पर घर चले गए। धनबाद के उपायुक्त संदीप सिंह को सर्वप्रथम अधीक्षक के चैम्बर में करीब पंद्रह मिनट तक नेबुलाइजर दिया गया। सांस लेने में थोड़ी राहत मिलने के बाद उनकी अन्य जांच शुरू की गई। सांस्कृतिक पर्यटन स्थल के रूप में विकसित होगा सरायकेला। स्थानीय राजकीय छऊ कला केंद्र प्रांगण में चैत्र पर्व का रंगारंग आगाज हो गया। कार्यक्रम का उद्घाटन समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में सरकार के आदिवासी कल्याण सह परिवहन मंत्री चंपई सोरेन उपस्थित थे। संबोधित करते हुए मंत्री श्री सोरेन ने कहा है कि छऊ हमारी संस्कृति है, इसे बचाए रखना हम सबका दायित्व है। राज्य सरकार ने सरायकेला सांस्कृतिक पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया ताकि सांस्कृतिक अक्षुण्ण रहे और वर्ष भर यहाँ पर्यटक आए और छऊ का अधिक से अधिक विकसित हो सके। मंत्री ने कहा है कि छऊ के कारण सरायकेला की पहचान विदेशों तक है। देश का प्रतिष्ठित पुरस्कार पद्मश्री सात छऊ कलाकारों को मिले, यह सरायकेला के लिए गौरव की बात है। बाइक पर स्टंट कर रहे दसवीं के छात्र की मौत। बाइक पर स्टंट के दौरान हुई दुर्घटना में दसवीं के छात्र की मौत हो गई, साथ ही गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना मंगलवार की दोपहर करीब दो बजे मुफस्सिल थाना क्षेत्र में चाईबासा झीकपानी मुख्य मार्ग पर महुल साई पानी टंकी के पास हुआ है। मृतक की पहचान मुफस्सिल थाना के तुईबीर गांव निवासी सत्रह वर्षीय देवराज कांड्यांग के रूप में हुई। वहीं घायल छात्र सोलह वर्षीय सुभय सोए चाईबासा के टुंगरी का रहने वाला है। वह मूल रूप से सोनुआ के आसन तलिया गांव का निवासी है। हादसे में मृत छात्र देवराज की एक आंख बाहर निकल गई है। उसके सिर पर भी गंभीर चोट आई थी। सिद्धू कान्हू की धरती से सीएम Hemant ने कई विकास योजनाओं की दी सौगात। अमर शहीद सिद्धू कान्हू की पवित्र भूमि भोगनाडीह से मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने मंगलवार को मीजल्स रूबेला विशेष टीकाकरण और नवगठित सिद्धू कान्हू राज्य सहकारी संघ के तहत पैक्स लैप्स से सदस्यों को जोड़ने के महाअभियान का शुभारंभ किया। इस अवसर पर उन्होंने साहेबगंज जिले को 2080 योजनाओं की सौगात दी और लाभुकों को सशक्त बनाने के लिए उनके बीच परिसंपत्तियों का वितरण किया। मुख्यमंत्री ने जिले के दूरस्थ, सुदूर और पहाड़ी क्षेत्रों के लिए चार बाइक एम्बुलेंस की चाबी भी सौंपी। सिद्धू कान्हू जयंती पर आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य और राज्यवासियों की उन्नति के लिए सरकार प्रतिबद्ध है।
रामगढ़ में 30 लाख रुपए की लूट। रामगढ़ के गोला पर स्थित भारतीय जीवन बीमा निगम के रामगढ़ शाखा से रुपए लेकर निकल रहे एसआईएस कंपनी के कैश मैनेजमेंट सर्विस के कस्टोडियम को गोली मारकर रुपए से भरे बैग और एक ब्रीफकेस लूट लिया। इस दौरान अपराधियों ने उनतीस लाख चौंतीस हज़ार सात सौ संतानवे रुपये लूट लिए हैं। जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल में जुट गई। जानकारी के अनुसार मंगलवार को करीब डेढ़ बजे कस्टोडियम प्रेम मिश्रा और संतोष पांडे कंपनी के वाहन से कैश कलेक्ट करके निगम की शाखा में पहुंचे। चालक श्याम बिहारी पाहन एवं गार्ड विजय शर्मा शाखा के ठीक सामने खड़े कंपनी के कैश वाहन में थे। कैश रिसीव कर दोनों कस्टोडियम शाखा से निकल कर वाहन की ओर बढ़े। इसी क्रम में पूर्व से शाखा से बाहर घात लगाए अपराधी दोनों कस्टोडियमों पर गोली चलाने लगे। गौ रक्षा से जुड़े युवकों की गिरफ्तारी के विरोध में आए सरजू राय। जमशेदपुर में विश्व हिंदू परिषद और गौ रक्षा आंदोलन से जुड़े नौ युवकों के पुलिस द्वारा गिरफ्तारी पर विधायक सरजू राय ने सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा है कि ये सभी एसएसपी ऑफिस ज्ञापन देने गए थे। उन्होंने कदमा सांप्रदायिक तनाव मामले में पुलिस ने सोमवार को गिरफ्तार कर लिया। सरजू राय ने कहा है कि यह कृत्य राजनीति दबाव में झुकने नहीं बल्कि रेंगने वाला है और आपातकाल की याद दिला रहा है। उन्होंने इस बात पर भी आश्चर्य जताया है कि गिरफ्तार युवकों में एक अधिवक्ता है जो सीधे कोर्ट से एसएसपी कार्यालय गए थे। एक अपनी मां के श्राद्ध क्रम से सोमवार को ही जमशेदपुर वापस लौटे हैं। हजारीबाग में वन विभाग की टीम पर हमला। Jharkhand के हजारीबाग जिले में रात दिन कोयले की तस्करी हो रही है। बदमाशों का दुस्साहस इतना बढ़ गया है कि ये छापेमारी दल पर भी हमला करने से नहीं हिचकते। सोमवार रात कचहरी के इंदिरा में छापेमारी करने गई वन विभाग की टीम पर कुछ इसी तर्ज पर तस्करों ने हमला बोल दिया। तस्करी में शामिल महिलाओं ने पदाधिकारियों के आंख में जहां मिर्चा पाउडर फेंका, वहीं पुरुष तस्कर वन विभाग द्वारा जब्त किए गए कोयले से लदे आधा दर्जन वाहन को छुपा दिए। रात के अंधेरे में करीब आधा घंटा तक इंदिरा रण क्षेत्र बना रहा। घटना रात करीब नौ से दस बजे की है। देवघर के हिंदी विद्यापीठ से जारी 2015 तक के प्रमाण पत्र मान्य। हाई कोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत में नौकरी से निकाले जाने के आदेश के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने प्रार्थी के प्रमाण पत्र को सही बताते हुए राज्य सरकार के आदेश को निरस्त कर दिया। अदालत ने कहा है कि देवघर के हिंदी विद्यापीठ के 26 फरवरी 2015 तक जारी सभी प्रमाण पत्र मान्य होंगे। अदालत ने सरकार के उस आदेश को निरस्त कर दिया है जिसमें 26 जून 2014 से पहले जारी मैट्रिक और अन्य प्रमाण पत्रों को निरस्त कर दिया गया था। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.